Hello good evening students, how you, hope all of you are doing well. स्वागत है आप सभी का teachers adda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और जैसा कि आज आपको पता लग ही गया होगा कि ctet का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, जो कि होने जा रहा है 2024 में अब 7 जुलाई को। तो बेसिकली ये आपके सामने नोटिफिकेशन है, ठीक है, कि आपका Central Board of Secondary Education will conduct nineteenth edition of CTET on teacher eligibility test on seven seven two thousand twenty four. और ये बेसिकली आपका ये भी ऑफलाइन ही होगा, अभी तक कोई ऑनलाइन मोड की प्रोसीजरल नहीं बताई गई है। दूसरी चीज़, क्या इस बार की ctet में, ठीक है, पीजीटी वालों के लिए अलग से कोई एग्ज़ाम होगा क्या इलेवन ट्वेल्थ के लिए? अभी इस बार कुछ नहीं है, अभी तक तो करंटली जो नोटिफिकेशन है उसमें ऐसा कुछ नहीं है। माइट बी पॉसिबल, ठीक है, आपका या तो नेक्स्ट ईयर से नेक्स्ट जो सेशन आएगा 2025, वहाँ पे आपका पीजीटी वालों को एग्ज़ाम देना पड़ेगा इलेवन ट्वेल्थ के लिए, ठीक है, या फिर हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में आपको कोई नई न्यूज़ पता लग जाए। अभी इसके ऊपर कोई भी चर्चा नहीं है, अभी हाल फिलहाल में हम मानते कि नहीं होगा, ठीक है। और आपकी जो फॉर्म भरना है वो बेसिकली आज से ही चालू है, ठीक है, 7/3/2024 से, और ये बेसिकली आपका 2 अप्रैल 2024 को रात के 12 बजे तक आप भर सकते हो। तो बेसिकली कैसे भरे फॉर्म, ठीक है, उसके ऊपर हम एक एक करके देखेंगे कि कैसे आपको फॉर्म भरना है। सबसे पहले आपका <clears throat> अप्लाई फॉर, जब आप ctet की साइट खोलेंगे तो यहाँ टिकर चलता रहता है, अप्लाई फॉर ctet या calculation sheet, copy of OMR sheet, ठीक है। तो अप्लाई पे क्लिक करें, अप्लाई फॉर ctet जुलाई 2024 पे क्लिक करें, ठीक है। ये आपका, ठीक है, जो एक बार रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद ये वाला पैनल काम करता है। अभी आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें, ठीक है। भाई अगर आप जनरल ओबीसी से है और केवल पेपर 1 देना चाह रहे हैं या पेपर 2 देना चाह रहे हैं तो केवल सिंगल पेपर के लिए आपकी हज़ार रुपये, बट दोनों पेपर अगर आप भरना चाहते हैं तो बारह सौ रुपये। S C S T differently abled person के लिए सिंगल पेपर, चाहे पेपर फर्स्ट हो चाहे पेपर सेकंड हो, पाँच सौ रुपये, बट दोनों पेपर के लिए आपका छः सौ रुपये। वीडियो पहले मैं क्लियर कर दूंगा, बी टेट जो आपका ctet है पेपर 1 के लिए बीएड स्टूडेंट मान्य नहीं है, ठीक है। आप जब फिल करोगे, अभी आपको दिखाऊंगा, तो बेसिकली पहले क्या होता था, पेपर 1 जब फिल करते थे तो छः ऑप्शन देते थे, छः ऑप्शन तो दे रहा है बट उनमें से इनिशियली केवल 4 चूज़ करने के लिए दे रहा है। जो आखिरी के 2 ऑप्शन है वो बेसिकली बीएड स्टूडेंट के लिए होते थे, तो वो दोनों नहीं दे रहा है, है ना। तो यहाँ पे आई हैव डाउनलोडेड, इस पर क्लिक करके प्रोसीड हेयर।
इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो ये आपको एक नए पेज पर ले आएगा। नाम भरिएगा, father name, mother name, date of birth, gender, identity type, ठीक है, क्या देना चाहते हैं आप, voter ID, password, bank passbook, ration card, कोई ड्राइविंग लाइसेंस है या फिर आपका कोई भी गवर्नमेंट आइडेंटिटी विद फोटोग्राफ, ठीक है, उसका नंबर यहाँ पर डालिएगा, ठीक है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स, आप कहाँ रह रहे हैं, सब लोकेलिटी क्या है, लोकेलिटी क्या है, कंट्री क्या है आपकी, स्टेट क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड, आपका ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस को एक बार कंफर्म करें, मोबाइल नंबर डालें, मोबाइल नंबर को कंफर्म कंफर्म करें। अगर आपके पास लैंडलाइन नंबर है, ठीक है, विद एसटीडी कोड यहाँ पर मेंशन करें, ठीक है। सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, अब देखो इन दोनों में क्या है, सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, बहुत सारे लोग कहीं रहते कहीं और है, ठीक है, मतलब उनका एक्चुअल घर कहीं और होता है, बट तैयारी कहीं और से कर रहे होते हैं। तो अगर आपका ऐसा है कि आप कहीं और बाहर से तैयारी कर रहे हैं तो पहले यहाँ पे वो वाले प्रीमाइसेस डालें, ठीक है। बट अगर आप जहाँ रहने वाले हो वहीं से तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका सेम एज प्रेजेंट एड्रेस कर दीजिएगा, ऑटोमेटिकली ये फिल हो जाएगा, ठीक है। एक पासवर्ड चूज़ करें, ठीक है, जो कि मैक्सिमम आपका आठ से पंद्रह कैरेक्टर के बीच में आता हो, ठीक है। इस पासवर्ड में आपको, ठीक है, अपर अल्फ़ाबेट, ठीक है, upper case lower case, upper case lower case का मतलब कैपिटल लेटर भी रखना है, स्मॉल लेटर भी रखना है, स्पेशल कैरेक्टर भी रखना है। स्पेशल कैरेक्टर मतलब आपका एट द रेट, ठीक है, अंडरस्कोर, ठीक है, आपका डॉलर वाला साइन, ठीक है, जो भी आपकी कीबोर्ड्स पर रहता है, और एक नंबर भी रखना है, है ना। वही सेम पासवर्ड यहाँ रखें, ठीक है। सिक्योरिटी क्वेश्चन चूज़ करें, सिक्योरिटी क्वेश्चन जो भी आप चूज़ करें, ठीक है, जो भी आप X Y Z security question choose करो, वो सिक्योरिटी क्वेश्चन कहीं अपनी कॉपी पे उतार लीजिएगा और उसका आंसर जो आप दे रहे हैं वो भी कहीं पे उतार लीजिएगा। इसका क्या फ़ायदा है? इसका ये फ़ायदा है कि by chance let us suppose कि आप अपनी आईडी वगैरह भूल गए, है ना, तो सिक्योरिटी कोड का आंसर करके आप अपनी आईडी वापस से रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। जब हम फाइनल एक बार फॉर्म भर जाए उसके बाद ये वाली चीज़ अगर आप भूल गए हो अपना, ठीक है, एप्लीकेशन नंबर या आईडी वगैरह, तो आप इससे रिकवर कर सकते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे कहीं उतार लीजिएगा। जो भी कैप्चा दिया है, जैसे कि यहाँ पे ये कैप्चा दिया है, ये डालें, सबमिट कर दे। जैसे ही आप सबमिट करोगे, ठीक है, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ठीक है, कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। वहाँ पे आपको बेसिकली, ठीक है, मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को डालना है। ओटीपी डाल के सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना है और बहुत सारे आपके जो इन्फॉर्मेशन दी है उस पर चेक कर देना है, ठीक है, और फिर आगे बढ़ जाना है, ठीक है। जब एक बार हो जाएगा तो ऐसा कुछ पेज खुलेगा, registration form, application form, fee payment, verify mobile number. अब मोबाइल नंबर तो वेरीफाई हो चुका है क्योंकि उस पर आपका ओटीपी आया। वेरीफाई ईमेल आईडी, सबसे पहले आप अपना ईमेल आईडी वेरीफाई कर लें, जो भी आपका X Y Z email ID है वो डालें। सिक्योरिटी पिन जो यहाँ दिया हुआ है वो डालें।
ठीक है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपके पास, ठीक है, एक बेसिकली कोड आएगा ईमेल पे, उस कोड को वहाँ पे डाल दे, आपकी वेरीफाई हो जाएगी। इसके बाद आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरें। कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपका कंप्लीट है, बट रेस्ट ये सारी चीज़ें आपकी इनकम्प्लीट है। यहाँ आपका एप्लीकेशन नंबर दिख रहा होगा। तो सबसे पहले पर्सनल डिटेल में पे क्लिक करें ऑप्शन पे, और जो भी है, ठीक है, कैंडिडेट का नाम, date of birth, gender, father's name, mother's name, nationality, category, आप जनरल है, एस सी है, एस टी है, ओ बी सी है, एन सी एल है, ठीक है, वो ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, अगर आपके पास कोई बेसिकली डिसेबिलिटी है, ठीक है, तो डिसेबिलिटी वाले ऑप्शन में डिसेबिलिटी मेंशन करें। अगर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, ठीक है, अगर आप एम्प्लॉयड है तो एम्प्लॉयड मेंशन करें, नो कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं है आपके पास तो एम्प्लॉयमेंट नो एम्प्लॉयड शो करें, है ना। सिक्योरिटी पिन जो यहाँ दिया होगा वो फिल करें, सेव एज नेक्स्ट करें, ठीक है। नाउ अब आप कौन से पेपर के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, केवल पेपर फर्स्ट, केवल पेपर सेकंड, या पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड बोथ, ठीक है। मैं आपको दोनों का बताऊंगा, दोनों का कैसे करना है। जैसे कि मैंने यहाँ दोनों के लिए भर रहा हूँ, पेपर वन के लिए भी भर रहा हूँ, पेपर टू के लिए भर रहा हूँ। तो यहाँ पे लैंग्वेज वन, जो भी आप लैंग्वेज वन में रखना चाहते हैं वो, लैंग्वेज टू जो भी आप लैंग्वेज टू में रखना चाहते हो वो, ठीक है। अब यहाँ minimum qualification for class first to fifth और minimum educational qualification for eighth, sorry six to eighth, है ना। अब ये क्या है, यहाँ जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको क्या दिखेगा, ठीक है, कुछ साइड में पॉइंट पॉइंटर्स दिखेंगे। पॉइंटर्स क्या है मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। पेपर वन के लिए टोटल छः पॉइंट दिखेंगे, ठीक है, जिसमें कोड वन का मतलब है, ठीक है, आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क होने चाहिए और आप दो साल का डीएलएड होना चाहिए, जिसमें आप या तो पास्ड हो या फिर आप अपीयरिंग हो, है ना, किसी भी साल में, है ना, फर्स्ट ईयर में हो तो भी चलेगा, फाइनल ईयर में हो तो भी चलेगा। कोड टू का मतलब है ट्वेल्थ पास हो, फोर्टी फाइव परसेंट मार्क हो, दो साल का डीएलएड हो आपका, या तो पास्ड हो या अपीयरिंग हो, ठीक है। कोड थ्री का मतलब है ट्वेल्थ पास हो, फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, ठीक है, चार साल का आपका बीएलएड प्रोग्राम हो, आप फर्स्ट ईयर में हो तो भी आप भर सकते हो, आप लास्ट ईयर में हो तो भी भर सकते हो, तो पास हो चुके हो तो भी भर सकते हो, ठीक है। कोड फोर का मतलब है ट्वेल्थ पास आउट हो, फिफ्टी परसेंट मार्क हो और दो साल का आपका डीएड हो स्पेशल एजुकेशन में, जो बेसिकली स्पेशल नीड वाले चाइल्डों के लिए करी जाती है, उसमें आपका पास होना चाहिए। तो इनमें से कोई भी कोड उठा के, ठीक है, आपको यहाँ पेपर वन में डाल देना, ठीक है। जैसे आपने फर्स्ट चूज कर लिया तो उसका मतलब ये है, सेकंड चूज कर लिया तो इसका मतलब ये है, थर्ड चूज कर लिया तो इसका मतलब ये है, फोर्थ चूज कर लिया तो इसका मतलब ये है। बट कोई भी उठा के मतलब ये नहीं है कि कुछ भी अपनी मर्जी से डाल देना, आपकी जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आप डालेंगे।
अगर आप बीएड स्टूडेंट है तो वहाँ कोड फाइव कोड सिक्स दिए हुए हैं, बट यहाँ जब आप अप्लाई करते हो वो नंबर नहीं दिए हुए कोड फाइव और कोड सिक्स, क्योंकि वो बीएड स्टूडेंट के लिए, और सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के अकॉर्डिंग आपकी बीएड स्टूडेंट पेपर वन नहीं भर सकते। ऑन द अदर हैंड, ठीक है, जो आपका सिक्स टू एट्थ की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, मतलब सिक्स टू एट्थ मतलब एसएसटी और मैथ्स और साइंस बैकग्राउंड के लिए, है ना, तो इनके लिए टोटल आठ कोड है। ये आठ कोड कौन कौन से, ठीक है, कोड वन का मतलब है ग्रेजुएशन किया हुआ है, फिफ्टी परसेंट मार्क है, दो साल का आपका DElEd passed appearing. Code two graduation या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है, फिफ्टी परसेंट मार्क है, दो साल का आपका डीएलएड पास्ड और अपीयरिंग। कोड थ्री का मतलब है ग्रेजुएशन है, पैंतालीस परसेंट मार्क है और आपके पास दो साल का बीएड है, पास्ड और अपीयरिंग। कोड फोर ट्वेल्थ है आपकी, फिफ्टी परसेंट मार्क है, चार साल का बीएलएड प्रोग्राम है, पास्ड और अपीयरिंग, ठीक है। कोड फाइव ट्वेल्थ है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, ठीक है। फाइनल ईयर में हो B A B S C Ed integrated जो प्रोग्राम्स होते हैं उसके, या बी ए एड और बी एस सी एड के इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स। कोड सिक्स का मतलब ग्रेजुएशन हो, फिफ्टी परसेंट मार्क हो, बी एड हो आपका स्पेशल एजुकेशन में पास और अपीयरिंग। कोड सेवन का मतलब है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से अगर आपने बी एड या बी एड इक्विवेलेंट कोई डिग्री कर रखी है, ठीक है, तो उसके लिए आप कोड सेवन चूज करें। और कोड एट का मतलब है पोस्ट ग्रेजुएशन अगर है और 55 परसेंट मार्क्स है और आपका तीन साल का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम हो बीएड और एमएड का पास्ड और अपीयरिंग, है ना, तो उस हिसाब से आप पेपर टू के कोड चूज करें, ठीक है। यहाँ पे आप, ठीक है, सब्जेक्ट ऑफर, सब्जेक्ट ऑफर में आप मैथ्स एंड साइंस ले रहे हैं सिक्स टू एट्थ के लिए या फिर सोशल साइंस ले रहे हैं, वो चूज करें, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज यहाँ क्वालिफाइंग एग्जाम और दिखेगा, तो किस बेसिस पे आप भर रहे हैं, आप डिप्लोमा इन डीएलएड के बेसिस पे भर रहे हैं या आप बीएड के बेसिस पे भर रहे हैं, या फिर आपके पास दोनों है तो दोनों पे आप क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, सिटी का, ठीक है, तो सिटी अपनी सेलेक्ट करें, एग्जाम सिटी, ठीक है, पहले स्टेट सेलेक्ट करें फिर वहाँ सिटी सेलेक्ट करें, यहाँ पे सेकंड स्टेट सेलेक्ट करें या फिर सेम स्टेट में अनदर सिटी चाहते हैं तो वो सेलेक्ट कर लीजिए। ये सारा करके, ठीक है, यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पिन मिलेगा, सिक्योरिटी पिन यहाँ डाल के सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा, ठीक है। अब आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, तो आपकी डिग्री इन एजुकेशन, ठीक है, degree in education with minimum qualification आपका जो है, अगर आपका पास स्टेटस पास्ड है, किस साल पास किया आपने, ठीक है, या फिर अभी आप फाइनल ईयर में है तो आ, जो भी आप आ, क्या बोलते हैं करंटली वो साल चल रहा होगा तो वो डाल दीजिएगा, ठीक है। कोर्स का स्ट्रीम नेम क्या है, ठीक है, आपका कौन सा बोर्ड एंड यूनिवर्सिटी है, ठीक है, रिजल्ट मोड आपका कैसा चलता है वहाँ पे। बहुत सारे यूनिवर्सिटी मार्क्स बेसिस पे आपको आ, आ, क्या देते हैं, मार्क्स प्रोवाइड करते हैं, और बहुत सारे में सीजीपीए सिस्टम चलता है। तो आपकी यूनिवर्सिटी में अगर मार्क्स सिस्टम चल रहा हो तो यहाँ बेसिकली परसेंटेज चूज़ कर लीजिएगा रिजल्ट मोड में। अगर आपका सीजीपीए ग्रेडिंग सिस्टम चल रही हो तो यहाँ पे सीजीपीए यूज़ कर लीजिएगा। सीजीपीए यूज़ करेंगे, ठीक है, तो आपका बेसिकली यहाँ पे grade point, maximum grade point देना पड़ेगा, सीजीपीए ऑब्टेन्ड, और ठीक है आपका बेसिकली कितना सीजीपीए आपका बन रहा है, ठीक है, वो आपको बताना पड़ेगा। अगर आप डिग्री चूज कर रहे हो तो टोटल मार्क्स कितना, ऑब्टेन्ड मार्क्स कितना और मार्क्स परसेंटेज कितनी बन रही है वो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। साथ ही साथ में यहाँ पे इंस्टीट्यूट का पिन कोड, जहाँ से आपने बेसिकली डिग्री करी हुई है, अगर आपको ये नहीं पता हो तो इंस्टीट्यूट का नाम डालिएगा और उसका मतलब इंस्टीट्यूट पिन डाल दीजिएगा अपने इंस्टीट्यूट के नाम के साथ, गूगल पे वो आ जाएगा, वहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालिएगा, ठीक है, और सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा। फाइनली आपका फोटोग्राफ का ऑप्शन आता है, ठीक है, और सिग्नेचर का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो फोटोग्राफ का ऑलरेडी साइज मेंशन्ड है कि मिनिमम साइज 10 के बी, मैक्सिमम 200 के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, और सिग्नेचर में मिनिमम 4 के बी और मैक्सिमम 30 के बी से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। यहाँ अपलोड करें, ठीक है, यहाँ पे आपको दिखने लगेगा, ठीक है, सिक्योरिटी पिन डालिएगा, सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा, ठीक है। फिर आपको बेसिकली एक वेरिफिकेशन का पेज खुलेगा ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है, ठीक है, माई नेम मतलब पूरा फॉर्म आपको दिखेगा, पूरा डाउनलोड होगा, मैंने ऊपर का नहीं दिखाया। आपको यहाँ फोटो दिख रही होगी, यहाँ सिग्नेचर दिख रहा होगा, ठीक है, आपकी पूरी डिटेल दिख रही होगी, ठीक है। तो अगर एक बार उसको पूरे ढंग से देख लीजिएगा, ठीक है। अगर गलती है तो आप अभी एडिट कर सकते हो, है ना, बट एक बार आपने अगर फाइनल सबमिशन पे चले गए और आपने पैसे दे दिए फिर आपकी एडिटिंग नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे इस पे सब पे टिक कर दीजिएगा, है ना, और I agree पे क्लिक करके फाइनल सबमिशन कर दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट हो गया है, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट हो गया है, फी पेमेंट रह गई है, ठीक है। फी पेमेंट के लिए, ठीक है, जब आप क्लिक करेंगे, अभी क्या हो रहा है ना, अभी थोड़ी जब आप ये वेरीफाई ईमेल आईडी कर रहे हो तो अभी सर्वर बिजी होने की वजह से आपका मेल पे जो ओटीपी आना है वो नहीं आ पा रहा है। अगर नहीं आ पा रहा है तो घबराइए मत, आ जाएगा, सर्वर अभी बिजी होगा क्योंकि आज नोटिफिकेशन आया, बहुत सारे लोग लगे होंगे। मोस्टली अगर हो सके तो सुबह 10 बजे से पहले और रात को 10 बजे के बाद फॉर्म भरना चालू करो, ईजिली भरेगा। तो जब आप कर दोगे और ये भी कंप्लीट लिखा आ जाएगा तो नीचे में आपका ऑप्शन आएगा किसका, ठीक है, that is payment का। पेमेंट पे क्लिक करें, आप नेट बैंकिंग से पे करना चाहिए चाहते हैं, आप कार्ड से पे करना चाहते हैं, ठीक है, आपके पास यूपीआई आईडी है उससे पे करना चाहते हैं, जो भी आपका मेथड है सेलेक्ट करें। या आपको दर्शाएगा कि भाई कितनी फी आप पे कर रहे हैं। अगर आप सिंगल पेपर के लिए कर रहे हैं तो आप बेसिकली हज़ार रुपये दे रहे होंगे, डबल के लिए कर रहे हैं तो बारह सौ कर रहे होंगे, और अगर आपके पास कोई रिजर्व कैटेगरी है तो उसके अकॉर्डिंग आपका, ठीक है, वो फी लग रही होगी, ठीक है। पेमेंट करें और आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपको फाइनली उस पेज को डाउनलोड करके रख लेना है, कहीं पे सेव करके डाउनलोड करवा लीजिएगा, उसकी एक हार्ड कॉपी ले लीजिएगा, काम में आएगी, या फिर अपने आईडी पे मेल करवा लीजिएगा, ठीक है, उसकी उस कॉपी को, ठीक है, आईडी पे रहेगी, हमेशा के लिए रहेगी, सेव रहेगी, है ना। तो ये तो है आपका किस तरह से फॉर्म भरा जाए। अब बात करें तैयारी की, तो तैयारी की भाई, ठीक है, इसके ऊपर मैं आपको, ठीक है, जो पेपर वन स्टूडेंट्स है, और अगर आप पिछली बार का रिजल्ट देखेंगे, पेपर वन पेपर टू दोनों स्टूडेंट्स के रिजल्ट बहुत ख़राब रहे। बहुत सारे लोग चिल्ला रहे थे भाई पेपर आउट है, पेपर आउट। अगर पेपर आउट होता तो क्या केवल एक लाख ही बच्चे पास हो पाते? कि वही एक लाख बच्चे पेपर आउट थे, बाकी सारे वो नहीं। दिक्कत ये है हमारे पास प्रॉपर गाइडेंस नहीं है कि कैसे हम तैयारी करें। तो जल्द ही आपका बेसिकली ctet की क्लासेस, ठीक है, चैनल पे चालू हो जाएंगी, ठीक है। कोर्सेज भी अवेलेबल है, अगर आप कोर्स में जुड़ना चाहें तो कोर्स में जुड़ जाइएगा, बट अगर आप चैनल्स पे तैयारी करना चाहते हो तो चैनल पे भी आपकी अवेलेबल रहेगी। तो घबराए मत, कैसे करनी है तैयारी इसके ऊपर अलग से वीडियो करूंगा, ठीक है, मैं अपने सब्जेक्ट की, एक एनवायरमेंटल साइंस की और एक आपकी साइंस की। चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then have a nice day. अगर आपको और कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice day, bye bye, good night, take care, जय हिंद, जय भारत।